नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास show गुड मॉर्निंग इंडिया। Good morning India में खबरों का रुख कर लेते हैं। बीजेपी मुख्यालय में आज भारतीय जनता पार्टी की बड़ी बैठक होने जा रही है और इस बैठक में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा सभी राष्ट्रीय पदाधिकारियों और पार्टी के मोर्चा प्रमुखों को पांच राज्यों में आने वाले विधानसभा चुनावों से पहले केंद्र सरकार की उपलब्धियों को जनता तक पहुंचाने के टिप्स देंगे। इसके साथ ही बीजेपी अपने चुनावी अभियान की शुरुआत भी करेगी। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पार्टी पदाधिकारियों की बैठक को संबोधित भी करेंगे। आपको बता दें, बैठक में पीएम मोदी के जन्मदिवस पर 17 सितंबर से 7 अक्टूबर तक देश भर में जो सेवा और समर्पण अभियान चलाया गया था उस पर भी चर्चा की जाएगी। इसके लिए सभी नेताओं को इस अभियान की उपलब्धियों से जुड़े रिपोर्ट कार्ड को लेकर आने के लिए कहा गया है। साथ ही बैठक में पार्टी के विस्तार, सभी राष्ट्रीय महासचिवों के राज्य के चक्रीय प्रवास और चुनावी राज्यों के नियुक्त किए गए चुनाव प्रभारियों की रिपोर्ट पर भी चर्चा की जाएगी। ऐसे में कोरोना के टीके पर प्रगति रिपोर्ट और पार्टी के कार्यकर्ताओं की भागीदारी, कोरोना के टीके के 100 करोड़ डोज को लेकर प्रोग्राम के अलावा आने वाले पांच राज्यों के चुनावी रणनीति पर भी इस बैठक में चर्चा होनी है। इस बात की भी संभावना है कि बैठक के अंत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन होगा। हालांकि पीएमओ ने अब तक इस बात की कोई भी पुष्टि नहीं की है। तो आज बीजेपी की ये बड़ी बैठक होने जा रही है। आपको बता दें, अब से कुछ ही देर बाद 10 बजे से ये बैठक शुरू हो जाएगी, जिसमें तमाम कार्यकर्ता मौजूद रहेंगे। प्रधानमंत्री भी इन सभी कार्यकर्ताओं को संबोधित कर सकते हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें कि इस बैठक में आने वाले चुनाव और कोरोना के 100 करोड़ डोज पूरे होने पर प्रोग्राम और किस तरह से आगे की रणनीति पर काम किया जाएगा, उस सभी मुद्दों को लेकर चर्चा की जाएगी। संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा है कि लखीमपुर खीरी में हुई किसानों की हत्या के मामले में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी को बर्खास्त करने और गिरफ्तार करने की मांग को लेकर आंदोलन जारी है। आपको बता दें, पहले से ही घोषित कार्यक्रम के तहत 18 अक्टूबर यानी कि आज देश भर में भारत में रेल सेवाओं को बाधित किया जाएगा। साथ ही कहा गया है कि रेल संपत्ति को कोई नुकसान पहुंचाए बिना रेल रोको आंदोलन शांतिपूर्ण तरीके से किया जाएगा। ऐसे में एसकेएम ने सभी घटकों को कहा है कि दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन किया जाए। साथ ही रेल रोको आंदोलन को सफल बनाने के लिए रविवार से ही किसान संगठनों ने तैयारियां शुरू कर दी थी। इस दौरान आपको बता दें कि सड़क मार्ग बाधित नहीं किया जाएगा, केवल रेल रोको के लिए कहा गया है।
ऐसे में भारतीय किसान यूनियन के प्रदेश अध्यक्ष रतन मान ने कहा है कि इसके लिए सभी जिलों में कार्यकर्ताओं की ड्यूटी लगाई गई है और राकेश बैंस ने कहा है कि रेल रोको आंदोलन के लिए सभी तैयारियां कर ली गई हैं। ऐसे में आपको बता दें कि एसकेएम समन्वय समिति के सदस्य बलवीर राजेवाल ने रविवार को ही कहा था कि 3 अक्टूबर को लखीमपुर खीरी में हत्याकांड के तुरंत बाद मोर्चा ने विरोध जताने के कई कार्यक्रमों की घोषणा की थी। ऐसे में एसकेएम शुरू से ही अजय मिश्रा टेनी को केंद्र सरकार में मंत्री परिषद से बर्खास्त करके गिरफ्तार करने की मांग करता रहा है। ये स्पष्ट है कि अजय मिश्रा के मंत्री पद पर होने की वजह से इस मामले में न्याय की उम्मीद नहीं है। ऐसा सिर्फ इसलिए नहीं है कि उनका बेटा आशीष मिश्रा लखीमपुर खीरी हत्याकांड का मुख्य आरोपी है, बल्कि रिपोर्टों से संकेत मिल रहा है कि चश्मदीदों पर गवाही न देने और अपने बयान न दर्ज करने के लिए दबाव बनाया जा रहा है। इसीलिए बीजेपी में उनकी पार्टी के सहयोगी दावा कर रहे हैं कि वो पूरे घटनाक्रम के सूत्रधार थे। तो इसीलिए लगातार किसानों के मन में नाराजगी है और आज सुबह से 10 बजे से यानी कि अब से थोड़ी ही देर बाद से और शाम 6 बजे तक किसानों की तरफ से पूरे देश में आज ये रेल रोको आंदोलन किया जाएगा और ऐसे में पूरी तरह से ट्रेनें जो हैं वो बाधित रहेंगी। हालांकि सड़कों पर आवाजाही पूरी तरह से खुली रहेगी, लेकिन ट्रेनें जगह-जगह पर रोकी जाएंगी। कोरोना मामलों में आए गिरावट के बाद सरकार ने उड़ानों पर कैपेसिटी कैप्स हटाने का फैसला कर लिया है। जी हां, पूरी क्षमता के साथ विमान उड़ेंगे, जो आज से लागू हो जाएगा। नागरिक विमानन मंत्रालय के मुताबिक आज से घरेलू व्यावसायिक उड़ानों में यात्रियों की क्षमता को लेकर लागू पाबंदियां हटा ली जाएंगी। इससे उड़ानों का संचालन पूरी क्षमता से किया जा सकेगा और इस रियायत के साथ सरकार ने यात्रियों से पूरे कोरोना नियमों का पालन करने के लिए कहा है। आपको बता दें कि सितंबर में सरकार ने घरेलू उड़ानों की यात्री क्षमता बहत्तर दशमलव पाँच फीसदी से बढ़ाकर पचासी फीसदी तक कर दी थी। इससे पहले मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने जुलाई में डोमेस्टिक फ्लाइट्स की कैपेसिटी को पचास फीसदी से बढ़ाकर पैंसठ फीसदी किया था। ऐसे में आपको बता दें कि कोरोना की वजह से 23 मार्च 2020 से शेड्यूल अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर रोक लगाई गई थी और लेकिन मई 2020 से वंदे भारत मिशन के तहत विशेष अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों का परिचालन हो रहा है। इसके अलावा चुनिंदा देशों के साथ द्विपक्षीय एयर बबल व्यवस्था के तहत जुलाई 2020 से ही उड़ानों का परिचालन किया जा रहा है। हालांकि आज से अब 100 फीसदी क्षमता से उड़ानों के संचालन की इजाजत दे दी गई है और ऐसे में देश में कोरोना संक्रमण की स्थिति अब सुधर रही है और हफ्ते भर में दूसरी बार कोरोना मामले एक दिन में पंद्रह हजार से कम दर्ज किए गए हैं। अगर रविवार की बात की जाए तो रविवार को स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से ताजा आंकड़ा जारी किया गया था, जिसमें पिछले 24 घंटे में चौदह हजार एक सौ छियालीस नए कोरोना मामले सामने आए थे, जिसको देखते हुए अब ये बड़ा फैसला लिया गया है कि डोमेस्टिक फ्लाइट्स पूरी क्षमता के साथ अब यात्रियों को ले जा सकेंगी। पूरे देश में अक्टूबर के महीने में मौसम की चाल बिगड़ गई है। उत्तर से लेकर दक्षिण तक केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, दिल्ली एनसीआर, uttar pradesh, Uttarakhand, हिमाचल प्रदेश में कहीं मूसलाधार बारिश तो कहीं अचानक बर्फबारी ने जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त कर दिया है। केरल में शनिवार से हो रही भारी बारिश की वजह से बाढ़ और भूस्खलन से अब तक 26 लोगों की जान जा चुकी है, जबकि दो पहाड़ी जिले कोट्टायम और इडुक्की सबसे ज्यादा इससे प्रभावित हुए हैं। आपको बता दें कि कोट्टायम में सबसे ज्यादा 11 लोगों की अब तक जान जा चुकी है और घर पूरी तरह से लोगों के बाढ़ में बह चुके हैं। वहीं तमिलनाडु की बात करें तो वहां लगातार मूसलाधार बारिश की वजह से तेनकासी जिले के कोट्रालम जलप्रपात और थेनी जिले के चिन्ना सुरुली जलप्रपात के क्षेत्रों में बाढ़ आने की भी खबर है। ऐसे में वन विभाग के अधिकारी लोगों को रोकने के लिए जलप्रपात क्षेत्रों की घेराबंदी कर रहे हैं। वहीं दक्षिण तमिलनाडु के तिरुनेलवेली और कन्याकुमारी, थेनी, डिंगुगुल जैसे इलाकों में भी भारी बारिश हो रही है। ऐसे में मौसम विभाग के अनुसार ये बारिश साल 2019 और 2020 की तुलना में बहुत ज्यादा है। एक मजबूत पश्चिमी विक्षोभ की वजह से रविवार को पूरे दिल्ली एनसीआर और पश्चिमी uttar pradesh के कई इलाकों में आंधी के साथ भारी बारिश हुई। इसी वजह से जगह-जगह पर पानी भरने के साथ जाम जैसी स्थिति भी बन गई। हालांकि भारी बारिश की वजह से दिल्ली का अधिकतम तापमान सामान्य से 3 डिग्री गिरकर 30.4 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है। वहीं अगर Uttarakhand और हिमाचल प्रदेश की बात करें तो वहां भी 18 यानी कि आज और 19 अक्टूबर को तेज बारिश की आशंका जताई गई है। Uttarakhand में बारिश का रेड अलर्ट जारी करने के साथ ही देहरादून में सोमवार को सभी सरकारी और निजी स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद रखने का फैसला भी लिया गया है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि मौसम विभाग ने 18 अक्टूबर के लिए रेड अलर्ट जबकि 19 अक्टूबर के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया हुआ है। सरकारी तेल कंपनियों की ओर से आज पेट्रोल और डीजल के दामों में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। बीते कल आपको बता दें डीजल के दाम में 33 पैसे और 37 पैसे तो वहीं पेट्रोल के दाम में 31 से 35 पैसे बढ़े थे। लेकिन पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों के साथ ही लोगों की परेशानी भी बढ़ रही है। ऐसे में आपको बता दें कि कई राज्यों में इसके दाम 100 रुपए से ऊपर पहुंच चुके हैं।
देश में रोजाना बढ़ते पेट्रोल और डीजल के दाम आम आदमी की आमदनी पर असर डाल रहे हैं। पेट्रोल और डीजल की ये बढ़ी हुई कीमतें हर दिन नए रिकॉर्ड बना रही हैं। आपको बता दें कि दिल्ली में पेट्रोल का दाम एक सौ पाँच रुपये से भी ज्यादा हो चुका है, जबकि डीजल का दाम चौरानवे रुपये से ज्यादा है। ऐसे में मुंबई में की बात करें तो वहां पेट्रोल एक सौ ग्यारह रुपये से ज्यादा मिल रहा है, जबकि डीजल की कीमत एक सौ दो रुपये प्रति लीटर से ज्यादा है। कोलकाता में भी पेट्रोल का दाम एक सौ छह रुपये से ज्यादा, जबकि डीजल का दाम संतानवे रुपये से ज्यादा है। वहीं चेन्नई में भी पेट्रोल एक सौ तीन रुपये प्रति लीटर के ऊपर बिक रहा है, तो डीजल भी सौ रुपये के करीब हो चुका है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, उड़ीसा, जम्मू कश्मीर और लद्दाख में पेट्रोल का भाव सौ रुपए के पार हो चुका है। मुंबई में पेट्रोल की कीमत सबसे ज्यादा है, लेकिन अच्छी बात और राहत की बात यह है कि आज पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी नहीं हुई है। दिल्ली में प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ रहा है। इसी बीच केजरीवाल सरकार ने नासा सैटेलाइट द्वारा जारी तस्वीरों का हवाला देते हुए पंजाब और हरियाणा में पराली जलने की घटनाओं पर सवाल खड़े किए हैं। साथ ही आपको बता दें, पर्यावरण मंत्री ने प्रदूषण से निपटने के लिए ऑड और इवन फॉर्मूले को आखिरी हथियार बताया है। दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने कहा कि दिल्ली में बढ़ रहे प्रदूषण को लेकर पिछले साल एक स्टडी की गई थी। इसमें पाया गया था कि जब पंजाब, हरियाणा, uttar pradesh के अंदर पराली जलना बढ़ती है तो दिल्ली का प्रदूषण का स्तर और भी ज्यादा बढ़ने लगता है। इस साल भी हम देख रहे हैं कि तेरह अक्टूबर को एयर क्वालिटी इंडेक्स का स्तर एक सौ इकहत्तर था। ऐसे में नासा की तस्वीरों के मुताबिक उस दिन पराली जलने की संख्या कम थी, लेकिन पिछले तीन दिनों के अंदर काफी तेजी के साथ पराली जलने की घटनाएं पंजाब, uttar pradesh, हरियाणा में बढ़ी हैं। जिस तेजी के साथ पराली जलाने की ये घटनाएं बढ़ी हैं, उसी तेजी के साथ शनिवार को आईक्यू भी का स्तर भी दो सौ चौरासी पर पहुंच गया था। उन्होंने कहा कि इस साल अभी केंद्रीय वायु गुणवत्ता आयोग ने एक रिपोर्ट जारी की है कि पिछले साल के मुकाबले पराली इस बार कम जल रही है। मुझे लगता है कि पिछले दो दिन में पराली जलने की घटनाएं तेजी से बढ़ी हैं, इसीलिए दिल्ली के अंदर हमने पूरा पूसा बायो डिकम्पोजर के छिड़काव की तैयारी पांच अक्टूबर से ही कर ली थी। हमने देखा कि बारिश की वजह से फसल देरी से कट रही है और बारिश देर तक चली है। ऐसे में फसल के कटने का समय भी थोड़ा आगे और ज्यादा बढ़ गया है, लेकिन अब तेजी के साथ पराली जलना शुरू होगा, जिससे और ज्यादा प्रदूषण बढ़ने की भी आशंका है।
दिल्ली मेट्रो में यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए गुड न्यूज है। जी हां, जो भी यात्री येलो लाइन पर यात्रा करते हैं उनको अब फ्री वाईफाई इंटरनेट की सेवा मिलेगी और इसकी शुरुआत 17 अक्टूबर से शुरू हो चुकी है। आपको बता दें, फ्री वाईफाई इंटरनेट का फायदा हुडा सिटी सेंटर से समयपुर बादली तक के मेट्रो स्टेशन लाइन के बीच सफर करने वाले लोगों को मिलेगा और इस मेट्रो लाइन पर करीब सैंतीस मेट्रो स्टेशन हैं, जिनमें जहांगीरपुरी, आदर्श नगर, आजादपुर, मॉडल टाउन और गुरु तेग बहादुर नगर, दिल्ली विश्वविद्यालय, विधानसभा, सिविल लाइंस और कश्मीरी गेट जैसे स्टेशन हैं। इन सभी स्टेशन पर यात्रा करने वाले लोगों को ये सुविधा मिलेगी। आपको बता दें कि येलो लाइन ज्यादातर अंडरग्राउंड स्टेशन है और दिल्ली मेट्रो के स्टेशनों पर फ्री वाईफाई में किसी भी तरह की कोई समस्या के लिए एक नंबर भी जारी किया गया है जिस पर आप संपर्क कर सकते हैं। वो नंबर है nine five four one six nine three six nine three. इस नंबर पर वाईफाई से जुड़ी कोई भी जानकारी आपको मिल सकती है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि इस लाइन पर यात्री अब O U I D M R C free WiFi नाम से नेटवर्क पर लॉगिन करना होगा, तो जिसके बाद फ्री वाईफाई इंटरनेट का उपयोग कर सकेंगे। इसके अलावा email, Facebook, Google search, WhatsApp, video और ऑडियो कॉल जैसी सुविधाएं भी लोगों को अब मिलने जा रही हैं। भारत बायोटेक की कोरोना कोवैक्सीन को इस महीने के अंत में विश्व स्वास्थ्य संगठन से आपात इस्तेमाल की मंजूरी मिल सकती है। आपको बता दें कि डब्ल्यू एच ओ की प्रमुख वैज्ञानिक डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन ने रविवार को बताया कि डब्ल्यू एच ओ के तकनीकी सलाहकार समूह की बैठक 26 अक्टूबर को हैदराबाद स्थित भारत बायोटेक के कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कोवैक्सीन के आपातकालीन उपयोग पर विचार करने के लिए होगी। ऐसे में स्वामीनाथन ने ट्विटर पर इसकी जानकारी देते हुए ये भी कहा कि इसके लिए भारत बायोटेक के साथ मिलकर डब्ल्यू एच ओ काम कर रहा है। हमारा लक्ष्य आपातकालीन उपयोग के लिए स्वीकृत टीकों का एक व्यापक पोर्टफोलियो और हर जगह तक पहुंच का विस्तार करना है। इससे पहले महीने की शुरुआत में आपको बता दें, डब्ल्यू एच ओ ने ट्वीट करके कहा था कि कोवैक्सीन लगातार आधार पर डब्ल्यू एच ओ को डेटा उपलब्ध करा रहा है और 27 सितंबर को इसकी अनुरोध पर अतिरिक्त जानकारी उसने दी। विशेषज्ञ वर्तमान में इस जानकारी की समीक्षा कर रहे हैं और यदि इससे सभी सवालों का जवाब मिलता है तो डब्ल्यू एच ओ के मूल्यांकन को अगले सप्ताह अंतिम रूप दे दिया जाएगा। आपको बता दें कि भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के सहयोग से भारत बायोटेक ने ये टीका विकसित किया था और ऐसे में निर्माताओं के अनुसार फेज थ्री के क्लिनिकल ट्रायल में कोवैक्सीन को सतहत्तर दशमलव आठ फीसदी प्रभावी पाया गया था। इसीलिए भारत में कोरोना संक्रमण के खिलाफ टीकाकरण अभियान में तीन टीकों का उपयोग कर रहा है। इनमें से एक सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की कोविशील्ड और दूसरा भारत बायोटेक का कोवैक्सीन है। इसके अलावा रूसी वैक्सीन स्पुतनिक वी भी तीसरा टीका है, जिसे आपातकालीन उपयोग के लिए drug control general of India से आपात इस्तेमाल की मंजूरी मिल चुकी है। सीबीएसई ने साल 2021-22 की सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी कक्षाओं की बोर्ड परीक्षाओं के पहले चरण यानी कि टर्म वन परीक्षाओं के लिए डेट शीट आज जारी की जाएगी। आपको बता दें कि बोर्ड ने हाल ही में 14 अक्टूबर को एक सर्कुलर जारी करते हुए घोषणा की थी कि दोनों ही कक्षाओं के लिए नवंबर और दिसंबर 2021 के दौरान आयोजित किए जाने वाली टर्म एक की परीक्षाओं के लिए डेट शीट स्टूडेंट्स को 18 अक्टूबर को डाउनलोड कर सकेंगे। छात्रों को ध्यान देना चाहिए कि वो CBSE term one date sheet को वो बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट cbse.nic.in पर एक्टिव किए जाने वाले लिंक से डाउनलोड कर पाएंगे। ऐसे में सीबीएसई द्वारा जारी सर्कुलर के अनुसार बोर्ड द्वारा कक्षा बारहवीं में 114 विषय और 75 विषय संचालित किए जाते हैं। इन विषयों के लिए परीक्षाओं के लिए आवश्यक 40 से 45 दिनों की अवधि को करने के उद्देश्य से बोर्ड ने विषयों को मेजर और माइनर कैटेगरी में विभाजित किया है। आपको बता दें कि मेजर सब्जेक्ट बोर्ड से संबंध सभी स्कूलों में ऑफर होते हैं, जबकि माइनर सब्जेक्ट सिर्फ कुछ ही स्कूलों में पढ़ाए जाते हैं। ऐसे में बोर्ड सभी स्कूलों में संचालित मेजर सब्जेक्ट के लिए डेट शीट जारी करने की घोषणा कर रही है, जबकि माइनर सब्जेक्ट के लिए बोर्ड द्वारा एक ही दिन स्कूलों के समूह से चर्चा के बाद आयोजित की जाएगी। वहीं मेजर सब्जेक्ट के लिए सीबीएसई टर्म वन एग्जाम 2021-22 का आयोजन आज जारी होने वाली डेट शीट के अनुसार किया जाएगा। दिल्ली यूनिवर्सिटी में आज से तीसरी कट ऑफ जारी होने के बाद एडमिशन शुरू हो जाएंगे। आपको बता दें आज सुबह 8 बजे से लेकर रात के 12 बजे तक बच्चे आवेदन कर सकते हैं। खास बात यह है कि इस बार छात्रों को दाखिले के लिए आवेदन के लिए 4 दिन अवसर मिलेगा और इससे पहले छात्रों को कट ऑफ के लिए केवल 3 दिन का समय ही मिलता था। लेकिन डीयू की ओर से शनिवार को तीसरी कट ऑफ जारी की गई। इसके तहत कई नामी कॉलेजों में बीकॉम, बीकॉम ऑनर्स और इकोनॉमिक्स में कट ऑफ ऊंची पहुंची है, जबकि राजनीति विज्ञान, अंग्रेजी, भूगोल और इतिहास में सीटें कम होने की वजह से दाखिले के अवसर बच्चों को इस बार कम मिल रहे हैं। एडमिशन को लेकर सोमवार से ही प्रक्रिया शुरू होगी और इसके तहत बच्चे 18 अक्टूबर से लेकर 21 अक्टूबर तक अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं और उसके बाद एडमिशन ले सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि कॉलेजों को 22 अक्टूबर शाम पाँच बजे तक योग्य छात्रों के एडमिशन को मंजूर भी करना होगा। साथ ही कट ऑफ के तहत छात्रों को 23 अक्टूबर शाम पाँच बजे तक फीस जमा करनी भी होगी। फीस जमा करने पर ही छात्रों की कॉलेज में सीट पक्की होगी, वरना छात्रों के पास इस कट ऑफ में दाखिले का अवसर नहीं होगा। आपको बता दें कि यूनिवर्सिटी प्रशासन की छात्रों को राय है कि इस कट ऑफ में ही दाखिले की सीट पक्की करा लें और अगली कट ऑफ का इंतजार न करें, क्योंकि आने वाली कट ऑफ में उच्च अंक वाले छात्रों के लिए दाखिले के अवसर नहीं होंगे। आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का आगाज राउंड एक के क्वालिफायर मुकाबले के साथ रविवार 17 अक्टूबर को हुआ। पहले दिन दूसरे मुकाबले में एक बड़ा उलटफेर देखने को मिला। आपको बता दें, आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में छठे स्थान पर काबिज बांग्लादेश की टीम को चौदहवें नंबर की टीम स्कॉटलैंड ने मात दे दी। पहले बल्लेबाजी करते हुए टीम ने 140 रन का स्कोर खड़ा किया था और ऐसे में जवाब में बांग्लादेश की टीम निर्धारित 20 ओवर में सात विकेट के नुकसान पर एक रन ही बना पाई, जबकि छह रन के मैच जीतकर स्कॉटलैंड ने टूर्नामेंट का बड़ा उलटफेर कर दिया। बांग्लादेश के कप्तान महमुदुल्लाह ने टॉस जीतकर इस मैच में पहले फील्डिंग करने का फैसला लिया था और आपको बता दें कि टॉस गंवाने के बाद पहले बल्लेबाजी करते हुए सलामी बल्लेबाज जॉर्ज मंजी ने उनतीस रन के बावजूद स्कॉटलैंड के एक समय छह विकेट पर तिरपन रन बनाकर संघर्ष कर रहा था, लेकिन ग्रीव्स 45 रन और 28 गेंद, चार चौके, दो छक्के ने मार्क वुड के साथ इक्यावन रन की साझेदारी की। ऐसे में बांग्लादेश के कप्तान अपना दूसरा मैच खेल रहे क्रिस ग्रीव्स की तूफानी पारी से स्कॉटलैंड ने बीच में ही आठ रन के अंदर पांच विकेट गंवाने के मुश्किल दौर से उभरकर बांग्लादेश के खिलाफ नौ विकेट पर 140 रन का चुनौतीपूर्ण स्कोर बनाया, जबकि बांग्लादेश की तरफ से स्पिनर ने 19 रन देकर तीन, जबकि शाकिब अल हसन और रहमान ने दो दो विकेट लिए। ऐसे में स्कॉटलैंड का स्कोर पावर प्ले तक एक विकेट पर उनतालीस रन था, जबकि अच्छी स्थिति में दिख रहा था, लेकिन इसके बाद स्पिनरों ने गेंद संभाली और फिर पूरी कहानी बदल गई। uttar pradesh के बस्ती में मिनी मैराथन के मौके पर पहुंचे यूपी के मंत्री सतीश द्विवेदी ने कहा कि बस्ती में मिनी मैराथन पूर्वांचल की पहचान के रूप में उभरा है। इस मैराथन का ये दसवां साल है और मैराथन में लड़कों और लड़कियों में उत्साह जिस तरह से दिखाई दे रहा है, उससे निश्चित रूप से भारतीय खेलों का भविष्य उज्जवल होता तो दिख ही रहा है। साथ ही खेल के क्षेत्रों में विशेषकर बस्ती मंडल का भविष्य उज्जवल दिख रहा है। यहाँ के बच्चे और अब विशेष रूप से खेलों में रुचि ले रहे हैं। साथ ही इस मैराथन के जरिए उनके मन में उत्साह भी बढ़ रहा है और उनकी हिम्मत बढ़ रही है। वहीं जब मंत्री से सवाल किया गया कि पिछले महीने में कश्मीर में नौजवान शहीद हो गए और आने वाले 24 अक्टूबर को टी ट्वेंटी मैच में इंडिया और पाकिस्तान की टीम मैदान में होगी, तो क्यों ना पाकिस्तान से मैच न खेलकर देश के प्रति एक बड़ा संदेश देने की कोशिश करें, तो जवाब में मंत्री ने कहा कि दोनों अलग-अलग बातें हैं और बाकी जब जरूरत पड़ती है तो सरकार निर्णय लेती है।
बस्ती मिनी मैराथन पूर्वांचल की एक विशिष्ट पहचान के रूप में उभरा है। इस मैराथन का ये दसवां वर्ष है और इस मैराथन में जिस तरह का उत्साह लड़के और लड़कियों में दिखाई दे रहा है, उससे निश्चित रूप से भारतीय खेलों का भविष्य तो उज्जवल दिख ही रहा है, बल्कि खेल के क्षेत्र में पूर्वांचल का और विशेषकर बस्ती मंडल का, बस्ती अंचल का भविष्य भी उज्जवल दिख रहा है। अब यहाँ के लड़के लड़कियाँ भी खेलों में विशेष रुचि ले रहे हैं और वो इस मैराथन के माध्यम से उनका उत्साह बढ़ रहा है, उनकी हिम्मत बढ़ रही है, उनकी रुचि बढ़ रही है। और हम ये उम्मीद करते हैं कि ये नेशनल एसोसिएशन ऑफ यूथ जो भावेश पांडे के नेतृत्व में लगातार पूर्वांचल के इस क्षेत्र में खिलाड़ियों को प्रोत्साहित कर रहा है, मैराथन का आयोजन कर रहा है, ये इस क्षेत्र के नौजवानों को खेल के क्षेत्र में आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका।
और इसी के साथ गुड मॉर्निंग इंडिया में बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.